तो welcome back to my YouTube channel study maths 91। तो मैं डेली आप लोगों के लिए Exampur Vivek Sir के प्रैक्टिस सेट लेके आती हूँ हिंदी और जीएस का। तो अभी मैं लेके आ रही हूँ हिंदी का जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं आपको बार बार बताती हूँ, ये क्लासेस आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट देंगी आपके एग्जाम में। तो उम्मीद है आप ये क्लास कर रहे होंगे और बहुत अच्छे से आपको समझ में आ रहा होगा। और आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताया करिए कि आपके कितने में से कितने क्वेश्चन हुए, हिंदी के 37 क्वेश्चन में से आप कितने सही होंगे, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना ही बताना है, ठीक है। ठीक है, ऐसे ही जीएस में तो इससे क्या होगा, आपको पता चल जाएगा आप पेपर में कितना स्कोर कर पाए। ये मानिए ये आपका पेपर है, ऐसा मान के आप क्वेश्चन को लगाया करिए, आंसर बाद में देखा करिए, पहले खुद से आंसर दिया करिए, ठीक है। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो अपने आंसर ज़रूर बताइएगा कितने किसके ठीक हुए। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, विद्यार्थी का संधि भेद है। तो बताइए विद्या विद्यार्थी का संधि भेद क्या है। तो देखिए विद्यार्थी का क्या है, अयादि संधि है, गुण संधि है, यर संधि है या दीर्घ संधि है। तो विद्यार्थी क्या है, दीर्घ संधि है। देखिए कैसे हम कैसे लिखेंगे, विद्या और प्लस अर्थी है ना, विद्या प्लस अर्थी, यानी कि विद्या का आ प्लस आ क्या बन जाएगा, बड़ा आ। तो ये कौन सी है, जो बड़ा आ दिख रहा है धा पर, ये कौन सी है, दीर्घ संधि है, ठीक है। कैसी संधि है, दीर्घ संधि है। यानी कि छोटा छोटा मिलकर भी बड़ा बनाता है, छोटा प्लस बड़ा मिलकर भी बड़ा बनाता है, और बड़ा प्लस बड़ा मिलकर भी बड़ा बनाता है। तो इस तरह से दीर्घ संधि। अब देखिए गुण संधि क्या होती है। देखिए गुण संधि की ट्रिक होती है। गुण संधि हम कैसे पहचानेंगे, तो गुण संधि कैसे पहचानेंगे, जिसमें ए और ओ की मात्रा देखें, ए ओ हम बोलते हैं, तो ये गुण संधि हो गई, ठीक है। अयादि संधि है ना, यर संधि, यर संधि में क्या होता है, या या, तो ये क्या है, आपको ट्रिक से याद करनी है। तो इसके लिए क्लास आप देख सकते हैं, जो क्लास मैंने कराई है वो भी आप देख सकते हैं, ठीक है। इस तरह से चलिए आगे, इसका आंसर क्या हो गया, डी हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित व्यंजनों में से कौन से व्यंजन का उच्चारण तालु से होता है। देखिए तालु से कौन से, तो देखो जब ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो हम उनको बोल के देख लेते हैं। क्या बोल के देख लेते हैं क्वेश्चन उनको मुंह से, जैसे कि बोल के देखो, का क्या तालु से हो रहा है, नहीं, णा नहीं हो रहा, छा छा, देखिए छा जब बोलेंगे तो तालु से हो रहा है, तालु जीभ छुल रही है, तो ये क्या हो जाएगा, और माँ भी नहीं है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, छा, यानी ऑप्शन सी ठीक हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी ठीक हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन 41, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा दीर्घ स्वर नहीं है। अब देखिए स्वर कौन से होते हैं, आ, कौन, कल भी स्वर में से क्वेश्चन था, कल कौन सा क्वेश्चन होते हैं दीर्घ स्वर, कौन कौन से स्वर होते हैं, तो कौन से होते हैं, ह्रस्व स्वर होता है, दीर्घ स्वर होता है, प्लुत स्वर होते हैं। तो इसमें हमसे दीर्घ स्वर नहीं है ये पूछा है, तो बताइए कौन सा नहीं है, तो कौन सा नहीं है। देखिए देखिए बड़ा ऊ ये भी दीर्घ हो गया, बड़ी ई ये भी दीर्घ हो गया, बड़ा ये भी दीर्घ हो गया, तो आंसर कौन सा होगा, बड़ी छोटी ई, जो कि कौन सा है, ह्रस्व स्वर है, ह्रस्व स्वर है, ना कि दीर्घ स्वर है, ठीक है। यही आपसे आंसर पूछा है, तो इसका सी ठीक हो गया, इसका सी ठीक हो गया। चलिए आगे, कंठे अल्प अल्प प्राण व्यंजन वर्ण का उदाहरण कौन सा है, कौन सा कंठे है जो कंठ से बोला जाए और अल्प प्राण भी हो, ठीक है। तो 42 का कौन सा होगा आंसर दीजिए, तो क्या होगा, देखो था, था कैसे बोला, ता था धा न दंते है, ये तो आपको पता ही है। धा ये भी नहीं है, फा हो है ना, और णा, णा कैसा है, कल्प कैसा है ये, कंठे भी अणा, देख रहे हो, बोल के देख सकते हैं अणा, तो ये कैसा है आपका, अल्प प्राण भी है और कंठे भी है, ठीक है। तो आंसर हो गया इसका डी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा घन का अनेकार्थी शब्द नहीं है? घन, ठीक है, किसका, घन का। तो देखिए घन को क्या कहते हैं, घन को क्या कहते हैं, देखिए चोर भी कहते हैं, ठीक है, प्रेत भी कहते हैं और महादेव भी कहते हैं। क्या नहीं कहते, बड़ा हथौड़ा नहीं कहते, क्या नहीं कहते, बड़ा हथौड़ा। तो इसका ऑप्शन बी हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं है? देखिए मैंने आपको बताया व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होती है, जो किसी एक व्यक्ति वस्तु का बोध कराए वो व्यक्तिवाचक संज्ञा होती है, ना कि किसी जाति का बोध कराए। तो देखिए संज्ञा नहीं है, तो देखिए अगर हम बात करें तो कौन सा होगा इसका आंसर, बताइए बताइए। तो देखिए आपको पता है हिमालय, हिमालय भी एक ही है, गंगा भी एक ही है, राम भी एक ही होता है। ये कैसे है, ये तीनों ही व्यक्तिवाचक संज्ञा है। लेकिन पहाड़, पहाड़ में तो बहुत सारे हिमालय और आपके बहुत सारे आ गए, ठीक है, बहुत सारे नंदागिरी, पता नहीं कौन कौन से पहाड़ आ गए। तो पहाड़ क्या है आपका, व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं है। कैसी संज्ञा है ये, जातिवाचक संज्ञा है, ठीक है। तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल ठीक है, जातिवाचक, ये व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 45, निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? देखिए स्त्रीलिंग की पहचान मैंने कैसे बताई, उसके आगे मेरा मेरी लगा के देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा। मेरा तिल, मे, मेरा छाछ, तो क्या होगा, मेरी छाछ। मेरा काड़ा, मेरी काड़ा नहीं होता, मेरा टेसू, तो कौन सा स्त्रीलिंग, मेरी छाछ या दही छाछ बोलते हैं ना। तो इस तरह से हम लगा के देख सकते हैं, 45 का बी सही हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना आप लोगों को, ठीक है, ऐसे आप देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? कौन सी पूछिए, अकर्मक क्रिया, तो बताइए किसमें है। देखिए राम सोता है, तो इसमें तो अकर्मक है, कर्म तो है नहीं, ये भी और देखिए पढ़ लेते हैं। ये चीज़ें तुम्हारा जी ललचाती हैं, तो इसमें भी कर्म है। वह अपना सिर खुजलाता है, तो क्या करता है, खुद सिर खुजलाता है। वह मैं पुस्तक पढ़ता हूँ, तो कौन सा हो जाएगा इसका आंसर, श्याम सोता है, इस ये अकर्मक क्रिया का उदाहरण है, ठीक है, ऑप्शन ए बिल्कुल ठीक है इसका। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 47, रेखांकित शब्द के लिए सही विलोम का शब्द चुनिए। देखिए अंधकार, ठीक है, अंधकार है शब्द, अब इसका विलोम बताइए। तो अंधकार का अमावस्या होगी, अकेला होगी, आलोक होगी या रात्रि होगी? तो अंधकार का क्या होगा, सबको पता है, आलोक होगा, ऑप्शन सी ठीक हुआ। अंधकार आलोक, सही विलोम शब्द बताना था, ठीक है, आलोक, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्देश, निम्नलिखित शब्दों के नीचे चार विकल्प दिए गए हैं, उनमें से उचित पर्याय चुनकर उसे चिन्हित कीजिए। देखिए कौन कौन से, अनल का बताना, देखिए पर्याय है, ठीक है, तो अनल का बताइए, सही बताइए। अनल का तो सबको पता होगा, वैसे तो बहुत बार आया भी है। अनल का क्या होगा, अग्नि होता है, अनल अग्नि, ठीक है, यही ऑप्शन ए हो गया, ठीक है, बाकी ये सब अलग हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीला अपने कपड़े स्वयं धोती है, इस वाक्य में स्वयं सर्वनाम का कौन सा भेद है? ये भी मैंने आपको पढ़ा है, क्लास जिसने मेरी देखी होगी वो उसका आंसर बहुत अच्छे से दे देगा। तो शीला क्या करती है? अपने कपड़े, यानी कि वो क्या कर रही है? निज, मतलब खुद का बोध कर रही है। तो क्या आ जाएगा? निजवाचक सर्वनाम। कौन सी वाचक सर्वनाम आ जाएगी? निजवाचक। संबंध तो है नहीं, पुरुषवाचक है नहीं, निश्चयवाचक है नहीं, वो क्या है? निजवाचक है, यानी निजवाचक स्वयं स्वयं के लिए पूछा है तो निजवाचक सर्वनाम हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाप करने के बाद स्वयं दंड पाना। ठीक है, इसके लिए एक उपयुक्त शब्द बताना है। क्या है? पाप करने के बाद स्वयं दंड पाना। हम कहते हैं यार मैंने ये पाप कर दिया स्वयं ही, स्वयं अपने आप से, तो उसे क्या कहते हैं? प्रायश्चित। ये सबको पता है, उसे क्या कहते हैं? प्रायश्चित, कि वो अपने दंड का प्रायश्चित कर रहा है, यानी अपनी गलती मान लेना, खुद से पछतावा होना, उसी को कहते हैं प्रायश्चित। ठीक है, समझ में आ रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से एक वचन कौन सा शब्द है? देखिए एक वचन दर्शन। अब इसमें वही लगा के देख लीजिए किस तरह से लगाएंगे। देखिए दर्शन हो गए, घरों में पानी आ गया, घरों में, नदी, नदियां, लताओ, तो कौन सा एक वचन आपको साफ साफ दिख रहा है? नदी। ठीक है, ऑप्शन क्या है? सी इसका सही हो जाएगा, नदी, और इक्यावन का सी सही हो जाएगा। अब है यह किताब मेरी है, इसमें यह किस प्रकार का विशेषण है तो बताइए। अब ये भी आपको पता होना चाहिए, ये भी मैं बहुत अच्छे से बताई थी इसको मैं, कि ये यह वगैरह होते हैं कौन से विशेषण होते हैं। विशेषण की क्लास मैंने बहुत अच्छे से कराई थी। क्या होगा आंसर इसका तो बताइए। यह ये कैसा है? सार्वनामिक विशेषण है। कौन सा विशेषण है? सार्वनामिक। गुणवाचक गुणवाचक नहीं है, परिमाणवाचक नहीं है, संख्यावाचक नहीं है। संख्या होती है तो संख्यावाचक होता है, परिमाणवाचक जब होता है जब थोड़ा कुछ इस तरह के आते हैं तो परिमाणवाचक। गुण किसी की बताई नहीं गई है तो कैसा विशेषण है? सार्वनामिक विशेषण। गुणवाचक कब होगा? ये आदमी अच्छा है ये बुरा है तब होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ठीक है, चलिए फिफ्टी थ्री का का बरसा जब कृषि सुखानी लोकोक्ति का आशय। का बरसा जब कृषि सुखानी, इसका अर्थ अर्थ बताइए। देखिए आप लोगों को दिख रहा होगा कि अवसर निकल, यानी कि वर्षा जब हुई, जब कृषि सूख गई तो कोई फायदा नहीं है उसका, तो इसके लिए लोकोक्ति का आशय क्या हो? अवसरवादी लोग मौके पर धोखा देते हैं, ये भी नहीं है। कृषि और वर्षा का अटूट संबंध है, ये भी नहीं। अवसर निकल जाने पर सहायता व्यर्थ होती है, बिल्कुल सही। कृषि के लिए वर्षा आवश्यक है, ये नहीं है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सी। अवसर निकल जाने पर अगर वर्षा सूख खेती सूख जाने पर तो वर्षा हुई तो क्या मतलब उसका, तो इसका ऑप्शन सी ठीक हो जाएगा। समझ में आया ये? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। फिफ्टी फोर, बात का धनी मुहावरे का अर्थ है। बात का धनी, ठीक है, बात का धनी, इसका मतलब क्या हो? बहुत बोलने वाला, बात बनाने में माहिर, बहुत अधिक जानकारी वाला, या फिर वायदे का पक्का। तो बात का धनी मतलब होता है वो बात का अपना पक्का है, यानी बात का धनी है, बात का बहुत अमीर है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। गरीबों को वस्त्र दो वाक्य में कौन सा कारक है बताइए। गरीबों को वस्त्र दो, बताइए आप लोग।
तो देखिए क्या होता है, कर्ता ने कर्म को कर, ठीक है, लेकिन इसमें कर्म को नहीं है, को कर्म, लेकिन इसमें आंसर भी नहीं है कर्म का, ठीक है, ठीक है, कर्म को करण से संप्रदान के और को द्वारा, ठीक है, संप्रदान के लिए को, तो इसमें क्या आ जाएगा, इसका आंसर क्या आ जाएगा 55 का, तो इसका आंसर होगा डी, कौन सा होगा, संप्रदान कारक, ठीक है। अधिकरण है नहीं, मैं पर है नहीं, करण है नहीं, अपादान है नहीं, कोई चीज़ अलग नहीं हो रही है, तो ऐसे भी आप आंसर निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से उस सही विकल्प का चयन करें जो शुद्ध वाक्य का सबसे अच्छा विकल्प है। शुद्ध वाक्य, वहीं दिल्ली अवश्य ही आएगा, ये भी गलत है। दिल्ली अवश्य आएगा, ये ये भी गलत है। वह दिल्ली अवश्य आएगा, ये सही लग रहा है, वह दिल्ली आवश्यक आएगा, तो कौन सा हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा सी, वह दिल्ली अवश्य आएगा, ठीक है, इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी बिल्कुल ठीक हो जाएगा, शुद्ध बताना था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब है इसमें क्या है, प्रत्येक प्रश्न वाक्य में एक अधोरेखांकित शब्द है, उसके नीचे लिखे गए तीन अशुद्ध रूप में से लिखे गए चौथे शुद्ध रूप में लिखे गए का, यानी चौथे जो शुद्ध रूप में लिखे उसका चयन करना है, ठीक है। प्रधानमंत्री के भाषण की श्रुति लिपि उसने उसी समय ले ली, इसका आंसर बताइए। तो देखिए श्रुति लिपि कैसे लिखे जाएंगे, सुरत लिपि होता है ना कि सुरती लिपि, तो कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन बी ठीक है, सही हो जाएगा इसका सुरत लिपि, इस तरह से लिखा जाता है, ये देख लीजिएगा, ठीक है, ऑप्शन बी इसका बिल्कुल ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सब शब्द तत्सम है। अब देखिए तत्सम बताना है, पंख, पत्थर, पंछी, प्रकट। अब बताइए आप लोग बताइए, तो देखिए पंख भी आपका कैसा है, तद्भव है, पत्थर भी तद्भव है और पंछी भी तद्भव है। कौन सा प्रकट करना, कौन सा ये प्रकट करना, कौन सा प्रकट करना, ऑप्शन डी, ये आपका कैसा शब्द है, तत्सम शब्द है, ठीक है, तो याद रहेगा ऑप्शन 58 का डी हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है, 59, ठीक है, बा, बांधा था विधु को किसने इन काली जंजीरों से, मणि वाले फणियों का मुख क्यों भरा हुआ हीरो से। अब देखिए ये बताइए, तो देखो क्या बांधा था विधु को किसने इन काली जंजीरों से, इसमें ऐसा नहीं लग रहा आपको बहुत ज़्यादा किसी चीज़ की अतिशयोक्ति, बहुत ज़्यादा प्रशंसा की जा रही है, है ना। मणि वाले फणियों का मुख क्यों भरा हुआ था हीरो से, ऐसा कुछ हो सकता है, तो इसमें साफ साफ दिख रहा है अतिशयोक्ति है, कौन सा है, अतिशयोक्ति, ऑप्शन डी बिल्कुल ठीक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, राम श्याम और अशोक बाजार गए थे, इस वाक्य में उचित विराम छंद कौन सा होगा, बताइए कौन सा होगा, सबको पता है कौन सा होगा, बाजार गए थे, ठीक है, राम श्याम और अशोक। देखिए अब इसमें क्या प्रश्न चिन्ह तो आएगा नहीं, अल्प विराम आएगा नहीं, उपविराम आएगा नहीं, तो आंसर ऑप्शन से देना है ना हमें, तो क्या आ जाएगा, अर्धविराम, कौन सा आ जाएगा, अर्धविराम आएगा, तो ऑप्शन ए बिल्कुल ठीक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, बा उपसर्ग से बना शब्द है। अब देखिए बा उपसर्ग, बा उपसर्ग से बना शब्द बताना है, ठीक है, कौन से उपसर्ग से, बा उपसर्ग से, बदौलत, बदनाम, बर्दाश्त, बाकलम, तो बताइए कौन सा हो जाएगा, बताइए कौन सा हो जाएगा? तो वो शब्द होगा आपका बदौलत, बदनाम नहीं होगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? बदौलत, ठीक है, बा प्लस दौलत, बदौलत, ठीक है। बाकी ये बा प्लस दनाम ये कोई शब्द नहीं है, बा प्लस रदाश्त ये भी कोई नहीं, बा प्लस कलम ये भी कोई शब्द नहीं है। तो 61 का हो जाएगा ए आपका, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक और अजगर ही लकी एक और मगराए, बिकल बटो बटोही बीच ही परछो मूर्छा खाए। इन पंक्तियों में प्रयुक्त रस कौन सा है बताइए। देखिए एक हो अजगर, अजगर को देख के क्या लगता है हमें? डर लगता है ना, डर लगता है, यानी कि भयानक। अजगर कैसा होता है, ऐसे याद रखो, अजगर कैसा होता है? भयानक। और मृग है ना, तो इसमें क्या हो जाएगा? बिकल बटोई बीच के परछों मूर्छा खाए, यानी कि गिर जाना, देखकर उसको तो भयानक रस कौन सा हो जाएगा? भयानक। हमें रस जो होते हैं वो ये पढ़कर ही पता चल जाते हैं, ठीक है। तो इसमें कौन सा होगा? भयानक रस होगा। वीर रस है नहीं, रौद्र रस है नहीं, करुण रस है नहीं, ठीक है। तो 62 का ए हो गया। चलिए नेक्स्ट, दिए गए शब्द में सही अर्थ भेद का चयन दे। कलमश और कुलमास दोनों शब्द का अर्थ बताना है, ठीक है। तो कलमश, कलमश क्या होता है? कालिक। कलमश क्या होता है? कालिक। और कुलमास क्या होता है? कुल्थी या फिर उर्द, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। क्या आंसर हो जाएगा? सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। 64, मनुष्य के में पुस्तकें उसकी मित्र, मार्गदर्शक, प्रेरक और साथी होती हैं। अब बताइए 64 का आप लोगों को भरना है। अग्रसोची, तनाव, एकांत या अभ्यागत। तो देखो इसमें क्या, मनुष्य के अग्रसोची में नहीं आ रहा, मनुष्य के तनाव में नहीं, मनुष्य के एकांत में। इसमें सही आंसर क्या हो जाएगा? मनुष्य के एकांत में उसकी पुस्तकें उसकी मित्र, मार्गदर्शक, प्रेरक और साथी होती हैं। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ठीक है, नहीं कि नहीं। रीमा खाना खाकर सो गई, वाक्य में कौन सा वाच्य है? रीना क्या करके सो गई? रीना खाना खाकर सो गई, इसका आंसर दीजिए। तो रीना ने काम किया है ना, तो क्या है? कृतवाच्य। डायरेक्ट की बात है, रीमा कर रही है ना, रीमा खाना खाकर सो गई, ऐसा तो है नहीं रीमा के द्वारा, ऐसा कुछ नहीं है, तो क्या हो जाएगा? कृतवाच्य। ऑप्शन ए बिल्कुल ठीक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, समास के संदर्भ में इनमें से कौन सा कथन गलत है? समास के संदर्भ में बताना है, ठीक है, बताइए। तो कौन सा हो जाएगा? बहुव्रीहि समास में दोनों पद गौण होते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, उसमें तो तीसरा पद के लिए जाता है। अव्ययीभाव में पूर्ण पद की प्रधानता होती है और समास पद अव्यय होते हैं, ऐसा भी नहीं है, ठीक है। तत्पुरुष समास में अंतिम पद गौण होता है, उपयुक्त में से कोई नहीं, तो कौन सा सही हो जाएगा इसमें? तत्पुरुष समास में अंतिम पद गौण होता है, यही आपका सही है, ठीक है। 66 का सी हो गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब हमें बात करनी है पद्यांश की। तो हम पहले पढ़ते हैं दिए गए पद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के लिए सब उपयुक्त विकल्प का चयन किए। भारत में उनके अक्षरों का कोई सानी नहीं था, बाइस वायसराय के नाम जाने वाले गांधी जी के पत्र हमेशा महादेव की लिखावट में की जाते थे। उन पत्रों को देखकर दिल देखकर दिल्ली और शिमला में बैठे वायसराय लंबी सांस उसास लेते रहते थे। भले ही उन दिनों ब्रिटिश सल्तनत पर कहीं सूरज ना डूबता हो, लेकिन उस सल्तनत के छोटे बादशाह को भी गांधी जी के सेक्रेटरी के समान खुश नसीब कहाँ मिलता था। बड़े बड़े सिविलियन और गवर्नर कहा करते थे कि सारी ब्रिटिश सर्विसों में महादेव के समान अक्षर लिखने वाला कहीं खोजने पर भी नहीं मिलता था। पढ़ने वालों को मंत्रमुग्ध करने वाला शुद्ध और सुंदर लेखन महादेव, ठीक है आगे, अरे सॉरी, ठीक है, महादेव के हाथों के लिखे गए लेख, टिप्पणियां, पत्र, गांधी जी के व्याख्यान, प्रार्थना, प्रवचन, मुलाकातें, वार्तालापों पर लिखी गई टिप्पणियां, सब कुछ फुल स्केप के चौथाई आकर वाली मोटी अभ्यास पुस्तकों में लंबी लिखावट के साथ जेट की सी गति से लिखा जाता था। वे शॉर्ट हैंड जानते नहीं थे। वो कैसी नहीं जानते थे? शॉर्ट हैंड नहीं जानते थे। बड़े बड़े देसी विदेशी राजपुरुष, राजनीतिज्ञ, देश विदेश के अग्र अग्रगण्य समाचार पत्रों के प्रतिनिधि, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के संचालक, पादरी, ग्रंथकार आदि गांधी जी से मिलने आते थे। ये लोग खुद उनके साथी संगी भी गांधी जी के साथ बातचीत को शॉर्ट हैंड में लिखा करते थे। ठीक है, चलिए आगे इसके क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है इसका, गांधी जी की बातचीत को शॉर्ट हैंड में क्यों लिखा जाता होगा? तो बताइए क्यों लिखा जाता होगा? यह एक पुराना रिवाज था, सभी जरूरी बातें नोट करने के लिए ऐसा गांधी जी ने कहा था, यह प्रशासनिक नियम था। बताइए तो क्या था? सभी जरूरी बातें नोट करने के लिए, ताकि सभी जरूरी बातें नोट हो चुके हैं। क्योंकि जब जब कोई बोलता है तो इतना टाइम नहीं देते हैं कि वो जल्दी जल्दी पूरा लिख पाओ। तो शॉर्ट हैंड का मतलब होता है कि जो वो बोल रहे हैं बहुत शॉर्ट तरीके में। शॉर्ट हैंड एक लैंग्वेज होती है जिसे सीखना पड़ता है आज के टाइम में। तो शॉर्ट हैंड एक अलग लैंग्वेज होती है जिसको बहुत ही बहुत शॉर्ट तरीके से हम वर्ड्स को लिख सकते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी ठीक हो जाएगा। ठीक है, चलिए, लेखक में प्रत्यय है, ये तो सबको पता होना चाहिए लेखक में कौन सा प्रत्यय है, तो जाहिर सी बात है लेख प्लस अक, कौन सा प्रत्यय? अक, ऑप्शन बी है इसका भी। ठीक है, चलिए आगे, भारत में उनके अक्षरों का कोई सानी नहीं था, इस वाक्य में सर्वनाम का प्रयोग हुआ है, बताइए सर्वनाम बताइए, बताइए इसका आंसर क्या होगा? गांधी जी के लिए, किसके लिए हुआ है? भारत में उनके अक्षरों का, तो किसके लिए हुआ है? गांधी जी के लिए हुआ है ना, कि जो गांधी जी जो लिखते थे उनके अक्षरों का कोई सानी नहीं था, मतलब दूसरा कोई नहीं था। तो इसका आंसर ए है। ठीक है, ये पद्यांश पढ़ के आपको समझ में आ रहा होगा गांधी जी के लिए बात की गई थी। गद्यांश के आधार पर कहा जा सकता है कि गांधी जी केवल लिखने में विश्वास रखते थे, गांधी जी केवल बातचीत में विश्वास रखते, गांधी जी को लिखने का शौक था या गांधी जी की बातों का लोग सम्मान करते थे। आपने अभी वो पढ़ा तो उसको, उससे आपको क्या पता चल रहा है? गांधी जी की बातों का लोग सम्मान करते थे, ऐसा कुछ नहीं था कि गांधी जी लिखने में विश्वास रखते थे। ठीक है, तो ऑप्शन डी ठीक हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं।
देखिए खुशनवीस का मतलब बहुत खुश नसीब नहीं है, खुश नसीब नहीं है, खुशनबीस है, सॉरी गलत पढ़ रहे थे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सुंदर अक्षर लिखने वाला। खुशनवीस का मतलब होता है सेक्रेटरी के समान, गांधी जी के सेक्रेटरी के समान खुशनबीस कहाँ मिलना था। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सुंदर अक्षर लिखने वाला, ठीक है, 71 का हो जाएगा बी। बहुत खुशमिजाज नहीं, विस्तार से लिखने वाला भी नहीं, सुंदर अक्षर लिखने वाला, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस कृति के लिए अमृतलाल नागर को साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ था? ये अलग रचना का क्वेश्चन है, बताइए। तो किसको मिल, मिला था? तो ये मिला था आपका अमृत और विष के लिए। किसको मिला था? अमृतलाल। देखिए अमृतलाल, इसे याद कैसे करेंगे? अमृत, अमृतलाल नागर, तो अमृत को अमृत, ठीक है, और अमृत का उल्टा क्या होता है? विष, तो विष, दोनों ऐसे याद कर सकते हैं आप, ठीक है ना। तो इसका आंसर ये हो गया, ट्रिक से याद कर सकते हैं। आग और राग का कवि किसे कहा जाता है? किसे? आग और राग का कवि किसे कहा जाता है, बताइए। तो किसे कहा जाता है? रामधारी सिंह दिनकर को, ठीक है, रामधारी सिंह दिनकर को आग और राग का कवि कहा जाता है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन एक उपन्यास उपन्यासकार नहीं है, बताइए। 74 का तो कौन नहीं है? देखिए देखिए इसमें देखो इलास चंद्र जोशी हैं, श्रीलाल शुक्ल हैं, प्रेमचंद है। जो हरिवंश राय बच्चन थे ये क्या थे? ये उपन्यासकार नहीं थे, ये कहानियाँ कविताएं लिखते थे, ठीक है। तो ऑप्शन डी बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट है, करबला के रचनाकार कौन है, बताइए। करबला के रचनाकार कौन है? तो करबला के रचनाकार हैं आपके प्रेमचंद जी, ऑप्शन सी ठीक है। करबला करबला के रचनाकार कौन है? प्रेमचंद्र जी, ठीक है। कौन है? प्रेमचंद्र जी, ऑप्शन सी बिल्कुल ठीक है, ठीक है। तो ये थे आपके 37 क्वेश्चन हिंदी के। अब आप बताइए 37 में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए, कितने क्वेश्चन सही हुए कमेंट बॉक्स में आपको बताना है, ठीक है। जिनके 30 प्लस क्वेश्चन सही हो रहे हैं वो बहुत अच्छा स्कोर कर पाएंगे, आगे चल के वो 35 के 37 में से 35 क्वेश्चन भी कर पाएंगे अगर इसी तरह से प्रैक्टिस करते रहे, ठीक है। तो उम्मीद है आप लोगों को क्लास अच्छी लग रही होगी, आप लोगों के लिए जीएस की क्लास भी लाई जाएगी। तो चलिए आज की क्लास के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।